जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। मैं आपके astrologer हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। पर उससे पहले मैं आपकी सारथी हूँ, इसीलिए आपके जीवन की छोटी छोटी समस्याओं पर आपसे बात करने चली आती हूँ। एक बहुत गहन और बहुत ही गंदा टॉपिक है मेरे लिए हमेशा से कि पति पत्नी के बीच में कोई तीसरा आ जाए। तीसरा कोई भी हो सकता है जी, आपका परिवार, मेरा परिवार, मेरे लोग, आपके लोग, मेरा मित्र, आपका मित्र, मेरा किसी के साथ अफेयर, आपका किसी के साथ अफेयर, कुछ फर्क नहीं पड़ता। बात यह है कि ये दो लोगों के बीच में तीसरे के आने की जगह कहाँ से बनती है। पति पत्नी के रिश्ते में किसी तीसरे के आने की वो जगह कभी नहीं बननी चाहिए। एक दूसरे का आदर, सत्कार और सम्मान हमेशा बनाए रखना चाहिए। कभी भी पति पत्नी को किसी दूसरे के सामने एक दूसरे को तिरस्कृत नहीं करना चाहिए। आपका कितना भी गुस्सा, कितना भी रोष एक दूसरे को लेकर क्यों ना हो, जो बोलना है अपने बेडरूम में आकर एक दूसरे को बोलिए, लेकिन किसी तीसरे के सामने ये कभी जाहिर मत होने दीजिए कि आप एक दूसरे से किसी बात को लेकर नाराज़ हैं। बहुत सारे आदमियों को मैंने ये गलती करते देखा है और डांट रही हूँ कि करते देखा है, मत करिए ये काम। आप सबके सामने खड़े होकर अपनी बीवी को फटकार देते हैं और आपको ये लगता है कि आप बहुत बड़े मर्द हैं, तो आपकी ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। स्त्री प्यार से बनी है, औरत सिर्फ प्यार के रंग जानती है। औरत को ये डांट फटकार नहीं समझ आती, वो सुन लेती है, बर्दाश्त कर लेती है, क्योंकि वो आपसे प्रेम करती है। इसलिए सर झुकाकर आपकी इज्जत रखने के लिए वहीं पर आपको तपाक से जवाब नहीं देती, पर आपको ये कार्य नहीं करना चाहिए। चलिए, हर कोई चाहता है कि मेरा पति या मेरी पत्नी मेरे वश में रहे, मेरे पास रहे, मेरे साथ रहे। बुरा मत मानिएगा, मैं इस बहुत सारे लोग इस चीज़ को नेगेटिव लेते हैं, पर मैं आपसे आज एक बात पूछूं, इसमें गलत क्या है? कोई किसी से इतना प्यार करता है कि वो उसको अपना बनाने के लिए, अपना करने के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है। उसके अंदर ये डर इतना बुरी तरीके से भर चुका है कि अगर ये मेरी ज़िंदगी से चला गया तो मैं क्या करूँगा या क्या करूँगी। और उस डर को सही नहीं होने के लिए वो उससे अपने आप को बचाने के लिए नित नए प्रयास करता रहता है।
हम अपने जीवन में हर एक उपाय करते हैं कि हमारा ये रिश्ता बना रहे। मैं हंड्रेड परसेंट केवल इसी रिश्ते पे ही काम करती हूँ। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि आपके जीवन से प्रेम कभी ना जाए, आपके जीवन में प्रेम हमेशा बना रहे। तो चलिए आज और आपको एक विशेष उपाय बताती हूँ जिससे आपका ये प्रेम हमेशा आपके लिए बना रहे। क्या करना है आपको मैं बताती हूँ। आपको अपने पति पत्नी के रिश्तों को और मधुर करने के लिए और अच्छा करने के लिए तीन विशेष उपाय करने हैं। बहुत छोटे-छोटे और सरल सरल उपाय बता रही हूँ आपको। प्रत्येक गुरुवार को आपको दो मीठे पान लेने हैं। पान लेने के बाद आपको सर्वप्रथम अपने ईश को समर्पित कर देने हैं। प्रसाद रूपी उनके सामने रखिए। उस पान के अंदर एक इलायची या इलायची दाना होना बहुत ज़रूरी है, ये विशेष करके ध्यान रखिएगा। आप जब वो पान अपने ईश को समर्पित करें तो आप उनसे विनती करें कि ये प्रसाद मेरे जीवन में प्रेम बढ़ाने का कार्य कर दें। आप उस वक्त प्रभु से अपने प्रेम के लिए ज़रूर प्रार्थना करिए और उसके बाद आप खाना खाने के पश्चात वो पान अपने हस्बैंड को एक खिला दीजिए और एक स्वयं खा लीजिए। अगर आप दोनों के बीच रिश्ते इतने अच्छे हैं कि आप एक दूसरे को खिला सकते हैं तो ज़रूर खिलाइए। ऐसा अगर आप नित नियम से सात गुरुवार कर लेते हैं तो आपके बीच प्रेम ज़रूर बढ़ेगा। दूसरा विशेष उपाय जो मैं आपको बताती हूँ, क्या करना है आपको, आपको एक पेपर के ऊपर एक त्रिकोण बनाना है जिसे हम ट्रायंगल कहते हैं। उस ट्रायंगल के बीच में आपको लिख देना है क्लीम। क्लीम शब्द केवल शब्द नहीं है, इसमें अथाह की शक्ति है। मैं सिर्फ क्लीम शब्द से आपको न जाने कितने करोड़ों उपाय बता सकती हूँ। वो क्लीम लिखने के बाद आप उसके बीच में एक इलायची रखिएगा और उस इलायची को उसमें रखकर उस पेपर को अच्छी से फोल्ड कर दीजिएगा। फोल्ड करने के बाद आप उसको अपने सिरहाने के नीचे रख लीजिए और अगले दिन सुबह किसी भी तरह खाने में, चाय में, दूध में, किसी में भी डालकर आप अपने पति को ज़रूर खिलाइए। ये आपको शनिवार वाले दिन करना है, शुक्रवार की रात को रखना है और शनिवार के दिन आपको खिलाना है। आप पीरियड्स में हो, आप ये काम नहीं कर सकते और लगातार ग्यारह शनिवार आपको ये कार्य करना है। बीच में पीरियड्स आ जाएं उनको छोड़ दीजिएगा, बाद में आगे की काउंटिंग फिर कर लीजिएगा। चलिए एक और विशेष उपाय जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, जो आपके पति पत्नी के रिश्ते के लिए बहुत मजबूती देने का काम करता है। क्या करना चाहिए आपको? क्या आपने कभी श्री हरि विष्णु को देखा है? वो हमेशा अपनी शैया पे लेटी मुद्रा में होते हैं और लक्ष्मी जी उनके पैर दबा रही होती हैं।
पति के पैर दबाने से सीधा रास्ता उनके दिल पर जाता है और ये तो माँ लक्ष्मी साक्षात्कार में हर मूर्ति, हर चित्र में दर्शाती हैं। बस हम इस चीज को अपना नहीं पाते, हम इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। बहुत सारी औरतें होंगी जो अपने पतियों के पैर दबाती होंगी, मैं हूँ। अगर आप भी करती हैं तो ज़रूर करिए, नहीं करती हैं तो करना चालू करिए। और अगर आपके पति आपसे पैर नहीं दबवाते तो एक छोटा सा उपाय मैं आपको बता देती हूँ जो आपको ज़रूर से करना चाहिए। क्या करना है आपको? आपको मंगलवार के दिन थोड़ा सा पानी लेना है, उसके अंदर गुलाब जल मिला लेना है, उसके अंदर आपको एक मुट्ठी हरी सौंफ डाल देनी है, उसके पश्चात थोड़ा सा लाल चंदन आपको डाल देना है। उसके बाद आप थोड़ा सा तेल ले लीजिए, तेल नारियल का होगा। नारियल का तेल लेने के बाद ये जो आपने पानी तैयार किया है इसकी कुछ बूंदें उस तेल के अंदर मिला दीजिए। मिलाने के बाद किसी भी तरीके से वो आपको अपने पति के पैर के तलवों पर लगाना है, उसकी मालिश करनी है। मालिश करते वक्त आपको हरि विष्णु का ध्यान लगाना है और यही बोलना है कि हे प्रभु, जिस तरह आप माँ लक्ष्मी से जुड़े हैं, जिस तरह आप माँ लक्ष्मी से प्रेम करते हैं और जिस तरह आपका प्रेम माँ लक्ष्मी के लिए है, बस उसी तरह से इनका प्यार भी मेरे लिए जागृत हो जाए। रिझा के, मना के, थोड़ी सी विनती करके मना लीजिए, देखिएगा ये काम जरूर करेगा, हंड्रेड परसेंट काम करेगा। मुझे आप लोगों का नहीं पता, लेकिन एक बात पक्की है, मेरे ये सारे उपाय बताने के बाद मैं इस चीज़ के लिए ज़रूर बदनाम हो जाने वाली हूँ कि मैं ना जाने कितने टोने टोटके करती होंगी। चलिए फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने इस साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना, कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर आप और मेरा परिवार कैसा है। आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो आप Subscribe ज़रूर करिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। आपको मुझसे बात करनी हो तो आप इन नंबर्स पे कॉल्स कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं। आप मुझे मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं फिर आऊंगी, तब तक के लिए ख्याल ज़रूर रखना। जल्द मिलेंगे। जय श्री कृष्ण।